देखिए, इंडिया पोस्ट GDS का जो रिजल्ट आया था उसमें कुछ बच्चों का सिलेक्शन हो गया है और कुछ बच्चे अभी रह गए हैं, ठीक है। तो जो बच्चे अभी रह गए हैं पहले उनको बोल दूँ मैं कि अभी आप वेट कीजिए, क्योंकि आपको पता है जो अभी कट ऑफ आई थी, मैं आपको दिखा देता हूँ, ये कट ऑफ थी जो हमारी, जैसे कि मान लो मैं देखता हूँ यहाँ पर केरला की, ठीक है। तो जो कट ऑफ आई थी उसमें अभी काम चल रहा है, वो आपकी कट ऑफ सही नहीं थी। आप इसको जूम करेंगे, यहाँ पर देखिए अभी अंडर रिव्यू लिखा हुआ है, अंडर रिव्यू लिखा हुआ है, ठीक है। देखो अंडर रिव्यू है, ये भी अंडर रिव्यू है, ठीक है। मतलब कि इनकी चेकिंग अभी चल रही है और चेकिंग करने के बाद अगर इनकी जो जानकारी थी अगर वो गलत पाती है, यानी कि इन्होंने गलत जानकारी दी थी उस समय फॉर्म भरते टाइम, तो इनका नाम यहाँ से हटा दिया जाएगा। फिर हो सकता है आपका नाम आ जाए, ठीक है। जिनका भी सिलेक्शन नहीं हुआ है हो सकता है आपका नाम यहाँ पर आ जाए, ठीक है। तो अभी आपको टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, अभी आप वेट कीजिए। और कभी भी इसका जो नया नया रिजल्ट है, एक तरह से मान लीजिए जो अपडेटेड रिजल्ट आएगा वो जल्दी ही आपके सामने होगा, ठीक है दोस्तों। इस वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगा कि जिन बच्चों का सिलेक्शन हो गया है, यानी कि जिनका जो नाम आ गया है उसमें और अंडर रिव्यू भी नहीं है, सबको सही है, उनको बुलाया गया है, तो उनको क्या करना पड़ेगा, उनको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट यहाँ पर लेके जाने पड़ेंगे, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर मैंने एक ये चार्ट बनाया हुआ है, इसमें आप देख लीजिए GDS में सिलेक्टेड Students को कौन-कौन से स्टूडेंट डॉक्यूमेंट्स लेकर जाने हैं। पहले नंबर पर है टेंथ की मार्कशीट, आपको पता है टेंथ की मार्कशीट चाहिए ही चाहिए, ठीक है। और यहाँ देखिए ब्रैकेट में लिखा हुआ मैंने ओरिजिनल, ठीक है। वैसे जितने भी डॉक्यूमेंट आप ले जाओगे सारे ही ओरिजिनल ले जाओगे, ठीक है। बेशक मैंने यहाँ पर एक में ही ओरिजिनल लिखा है, पर आपको सारे डॉक्यूमेंट अपने ओरिजिनल लेके जाने हैं, ठीक है। टेंथ की मार्कशीट, कास्ट सर्टिफिकेट, डोमिसाइल और एलआईसी एजेंट नहीं है ऐसा आपको लिख कर देना पड़ेगा स्टैम्प पेपर पर। साइकिल चलाना आता है ये भी आपको लिख के देना पड़ेगा, ठीक है। इसके अलावा किराया रहित भवन में पोस्ट ऑफिस संचालित करेंगे ये भी आपको लिख के देना पड़ेगा। इसके अलावा जो लेटेस्ट पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो है वो कम से कम चार लेके जानी है आपको, और सभी डॉक्यूमेंट्स के फ़ोटो कॉपी लेके जाना है, मतलब कि इन सभी डॉक्यूमेंट्स की फ़ोटो कॉपी के दो सेट बना लेना और एक हो गया आपका ओरिजिनल का, ठीक है दोस्तों। इसके अलावा एक चीज़ मैं बोल दूँ यहाँ पर, जो भी आप डॉक्यूमेंट्स लेके जाओगे उन सबको Lemination करा के रख लेना, मतलब टेंथ की मार्कशीट, कास्ट सर्टिफिकेट, डोमिसाइल, जो भी आप ओरिजिनल लेके जाओगे उन सबको Lemination करवा कर लेकर ही जाना है, क्योंकि आप जब पोस्ट ऑफिस में लग जाओगे, आपकी नौकरी लग गई, तो ये सारे डॉक्यूमेंट पोस्ट ऑफिस में जमा कराने होंगे आपको एक साल के लिए, ठीक है। तो अगर आप बिना Lemination के ले जाओगे तो समझ जाओ वहाँ पर उनका हाल क्या होगा, तो और बुरी हालत हो जाएगी उनकी, ठीक है। तो अपने डॉक्यूमेंट्स को और बचाना है तो Lemination आज ही करा लो, सभी डॉक्यूमेंट्स की Lemination करा लो। और मैं ये बोलूँगा कि डॉक्यूमेंट्स की Lemination कराने के साथ साथ सभी को स्कैन करा कर अपनी मेल आईडी पर भी रख लो, क्योंकि दोस्तों कोई पता नहीं है, मान लो वहाँ पर पोस्ट ऑफिस में आपके डॉक्यूमेंट खो गए तो, तो इससे बढ़िया होगा कि आप Lemination करवाओ, प्लस में मेल आईडी पर भी अपने जो डॉक्यूमेंट्स हैं उनको रख लो, ताकि आपके पास कम से कम फ़ोटो कॉपी निकालने के लिए तो कुछ प्रूफ होगा भविष्य में।
ठीक है, तो ये काम आपको करना है जो बच्चे सेलेक्ट हुए हैं, जिनका नाम यहाँ पर आया है। ठीक है दोस्तों, इसके अलावा एक चीज़ बोल दूँ कि जिनका नाम आ गया है वो ये मत सोचना कि भैया अब उनकी नौकरी लग गई, क्योंकि आपको पता है डॉक्यूमेंट वेरीफाई हो गए अभी। अगर आपके डॉक्यूमेंट में कहीं भी कोई गलती पाती है, मतलब कि आपने अगर नब्बे परसेंट मार्क्स वहाँ पे दिखाए थे फॉर्म भरने में और आपके एटी एट हैं, तो आपका रिजेक्शन पक्का है। ठीक है, तो क्या होगा, तो आपको निकाल दिया जाएगा, फिर दूसरा जो जिनका नंबर अभी नहीं आया है उनका नंबर वहाँ पर आ जाएगा। ठीक है, तो जिनका नंबर अभी नहीं आया है, जो स्टूडेंट अभी वीडियो देख रहे हैं, तो अभी आप वेट कीजिए, अभी वेरिफिकेशन होने दो। इनमें से बहुत से बच्चे जाएंगे भी, क्योंकि बहुत बच्चे गलत जानकारी देते हैं, बहुत से के पास डॉक्यूमेंट ही नहीं होता, तो इनकी जगह फिर आप आओगे। ठीक है दोस्तों, इसके अलावा इस वीडियो में मैं यहीं ख़त्म करता हूँ। इसके अलावा अगर कुछ कहना है आपको तो प्लीज़ comment करना, और जैसे ही इसकी कोई लेटेस्ट जानकारी आएगी तो मैं आपको वीडियो के माध्यम से ज़रूर बताऊँगा। उसके लिए आप वीडियो को लाइक कर लो, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लो। ठीक है दोस्तों, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।